नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 22 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये पढ़ाई कर रही हैं, आगे उच्च अधिकारी विषय के जानने के विषय में इनको जानना है और क्या चांसेस बन रहे अधिकारी बनने के, उन सारे विषय पर इनको जानना है। और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, हथेली कैसी है, क्या क्या योग है, भविष्य कैसा रहेगा, उज्जवल है कि नहीं, मतलब जो भी बेसिक्स क्वेश्चंस लोगों के होते हैं, जो बेसिकली इस उम्र में होते हैं, वो इनके हैं। और किस बात का परहेज, किस बात से दूर रहना है, किस बात का ध्यान रखना है, किस चीज़ को ज़्यादा करना है ज़िंदगी पर, मतलब इनको फुल ऑन सजेशन चाहिए इनके लाइफ को लेके, और इनको ज़िंदगी पर बड़ा कार्य करना है, यूपीएससी के लिए ये प्रयासरत है। तो अधिकारी बनने के क्या योग है वो भी इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे। पहले आपकी पॉजिटिव चीज़ को देखेंगे। तो पॉजिटिविटी को देख के मैं एक बात कहना चाहूँगा कि अद्भुत हथेली है, अविश्वसनीय है। ऐसी हथेली जब भी मैं महिलाओं का देखता हूँ तो मेरा दिल ज़्यादा प्रफुल्लित हो जाता है। ये लोग बहुत कुछ करती हैं, ये लोग देश को बदलने के लिए आगे बढ़ रही हैं और कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर सफल जरूर बनते हैं। तो आपको इस वीडियो से मोटिवेशन लेना है। अगर आपके हाथ पर ऐसी अवस्था है, चाहे आपकी उम्र कितनी भी क्यों ना हो, अगर आप अधिकारी बनने के लिए प्रयासरत हैं या ज़िंदगी पर कामयाबी पाने के लिए प्रयासरत हैं, तो ये वीडियो आपके लिए उतनी ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जैसे प्यासे के लिए कुआं होता है। तो इनकी हाथ पर ना गजब की अवस्था है। इस अवस्था में मैं ये कह रहा हूँ और डंके के चोट पे कह रहा हूँ कि बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है और बहुत जल्दी आप ज़िंदगी पर राइज करने वाले हैं और बहुत बड़ा नाम और शोहरत आप अपनी ज़िंदगी पर कहीं ना कहीं कमाने वाले हैं। तो इतनी बड़ी बात क्यों कही गई, इसकी क्या वजह थी, आज की वीडियो से समझने का प्रयास करें। और मैं तो अभी अभी तो ये पढ़ाई के फेज़ में है, ये तो अभी कुछ किया भी नहीं इन्होंने, मैं उसके उस समय ये बात कह रहा हूँ, तो ये एक बहुत बड़ी बात हो जाती है ना। चार पाँच साल में इनको अपने ज़िंदगी पर दिखने लगा कि इनकी ज़िंदगी कैसे बदल रही है। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है, इसको कहते हैं फ्यूचर प्रेडिक्शंस, इसको कहते हैं भविष्यवाणी। और आप देखिए, मैं तो बारीकी के साथ आपको दिखाना चाहता हूँ, बारीकी के साथ हर एक लाइन का अध्ययन करके आपको दिखाना चाहता हूँ। तो आप देखिए, अगर आपके हाथ पर ऐसी अवस्था है तो फिर तो मज़ेदार है। तो कैसी अच्छी हथेली हो गई है, देखो क्या इनकी प्रोग्रेस लाइन, मतलब ये पहल प्रगति का योग है इनके हाथ पर। अब इतनी बढ़िया प्रगति का योग है तो डेफिनेट है कि ज़िंदगी पर तरक्की होती है ना, कि तो कोई बात नहीं है। और अपने हस्बैंड के लिए भी आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली होंगी, ये भी एकदम शत प्रतिशत सही बात है। बढ़िया प्रोग्रेस लाइन है, एकदम गजब, एकदम गजब ज़िंदगी के लास्ट तक तो प्रगति के योग तो मैं क्या ही बोलूं, मतलब बेहतरीन है।
बेहतरीन है। इस केस में तो कुछ भी हो सकता है, अधिकारी बनना कौन सी बड़ी बात है, बहुत ज़बरदस्त। अब इनकी इच्छा ही है अधिकारी बनने के, उस पर तो हम पूर्णतः डिस्कशन करेंगे। उसके बाद एक बढ़िया आपकी दिखने वाली मंगल रेखा, ये भी देखो क्या शानदार जानदार मंगल रेखा। यहाँ से भी मंगल रेखा के ब्रांचेस जो कि अद्भुत है। ये भी आपकी गजब की मंगल रेखा, मतलब एक से ज़्यादा मंगल रेखा आप क्या चाहिए। क्या बढ़िया कर्म किए होंगे आपके पिताजी और आपके माताजी ने, क्या गजब की अतली है और क्या गजब का यश मान सम्मान आपको जिंदगी पर मिलने वाला है। उसके बाद बढ़िया दिखने वाली आपके स्टार साइन एक से ज़्यादा मंगल पर बना स्टार है जो कि एक से ज़्यादा है, इस ये भी एक अद्भुत वाली बात हो जाती है। ये भी एक अद्भुत है और कुछ ट्रायंगल्स है, ये भी एक बढ़िया पॉजिटिविटी है। उसके बाद देखो तो एक बहुत ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा है, मतलब भाग्य रेखा तो इतनी बढ़िया, कुछ जॉब स्विच करने के योग दिख रहे हैं, मैं उसको समझाऊंगा आगे, लेकिन बढ़िया भाग्य रेखा है, ज़िंदगी के लास्ट तक है। तो भाग्य रेखा तो बेहद ज़रूरी होती है हाथ पर। अगर आपको ज़िंदगी पर कामयाबी पाना है तो भाग्य रेखा का रहना उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी और चीज़ों का रहना है। तो भाग्य रेखा तो बहुत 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 ज़बरदस्त है आपकी, मतलब एकदम मज़ेदार भाग्य रेखा है, एकदम मज़ेदार भाग्य रेखा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट नहीं है। उसके बाद अगर मैं आपके हाथ पर देखूँ ना तो मुझे कुछ तो दिख रहा है, कुछ जो नेम फेम को लेके जो योग होता है ना, वो है फिश साइन। ये इनके हाथ पर बना है फिश साइन, जो कि इनके सूर्य पर्वत के आसपास है, जो कि इनके सूर्य पर्वत के आसपास है। बढ़िया फिश साइन आपके हाथ पर बना है। और सूर्य रेखा तो बड़ी है, 22 वर्ष की आयु में इतनी बड़ी सूर्य रेखा, काफ़ी काफ़ी गुणी है आप, काफ़ी टैलेंटेड है आप, नो डाउट। ये भी देखो सूर्य रेखा के ब्रांचेस है, यहाँ से भी देखो सूर्य रेखा के ब्रांचेस है, आगे भी ब्रांचेस चल रही है सूर्य रेखा की, जो कि बड़ी अद्भुत सी है। मतलब ये सब भी कुछ सूर्य रेखा के ब्रांचेस जो कि बड़े कमाल के हैं। तो सूर्य रेखा भी आपके हाथ पर अद्भुत सी मौजूद है, जिसको देख के ही मन कह रहा है वाह जबरदस्त। उसके बाद अगर मैं आपके हाथ पर देखूँ तो बढ़िया आपके ये स्क्वायर्स, जो कि प्रॉपर्टी का योग को बता रही है, बुद्ध रेखा भी अभी से ही इसी उम्र से बन गई है हाथ पर। मंग आपके चंद्र से जारी रेखा जो कि आपके भाग्य रेखा को सपोर्ट करे, ये भी बड़ी अद्भुत सी अवस्था होती है। यहाँ से भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस है, मतलब बेहद शानदार है। ब्रांचेस तो इतने बढ़िया है भाग्य रेखा की ना, मैं क्या ही बोलूँ, मेरे पास कोई शब्द नहीं है। मुझे बस इतना कहने का मन कर रहा है, बहुत अद्भुत। बस मेरे एक्सपेक्टेशंस पर आपको खरा उतरना है। मैं देख रहा हूँ कि आपकी ज़िंदगी पर कामयाबी है, मैं समझ रहा हूँ कि आपकी ज़िंदगी पर कामयाबी है। बस जिस बात का मैं हिदायत दूंगा वो कार्य मत करना, और जिस बात को करने कहूँगा वो कार्य करना। ज़िंदगी पर सफलता आपके कदमों पर गिर जाएगी, ये मैं गारंटी लेके बता रहा हूँ आपको, ये मैं गारंटी लेके बता रहा हूं। अधिकारी बनना कौन सी बड़ी बात है, आपको कुछ भी कर सकती है जिंदगी पर। इतनी खूबसूरत रेखाएं आपके हाथ पर अवस्थित है। तो ये हो गई पॉजिटिविटी। यहां से देखो बढ़िया आपकी रेखा, ये भी आपकी सपोर्ट कर रही है भाग्य रेखा को। बृहस्पति पर कुछ स्क्वायर डेवलप कर रहा है, यहां से देखो, अगर अभी तो फिलहाल किया नहीं लेकिन कर जरूर रहा है।
मतलब इतनी खूबसूरत रेखा जिसके हाथ पर हो, सूर्य पर फिश भी बनी गया, अद्भुत भाग्य रेखा बन ही गई, बुद्ध रेखा भी स्पष्ट है ही। बाईस वर्ष की आयु में आपकी आपकी जो भाग्य रेखा और जो जीवन रेखा और जो प्रगति की रेखा, ये बड़ी असामान्य है, ये बड़ी असामान्य है, अद्वितीय है। इस केस में जातक जिंदगी पर तरक्की करते ना करने की तो बात ही नहीं है, ना करने की तो बात ही नहीं है। उसके बाद लाइंस के अलावा और भी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर है, जैसे शुक्र बहुत बढ़िया है, मंगल आपका बहुत बढ़िया है, बृहस्पति भी ठीक है, सैटर्न और मरकरी ये दोनों मंगल चंद्रमा, मतलब मैक्सिमम के प्लैनेट्स, इवन सारे ही प्लैनेट्स लगभग लगभग अच्छे कंडीशंस में है। तो इससे बढ़िया और इससे खूबसूरत पॉजिटिविटी जिंदगी पर क्या ही हो सकती है। जातक जिंदगी पर आगे बढ़ते इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है, कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये बेहद शानदार पॉजिटिविटी। अभी देखो क्या है ना, ये तो पॉजिटिविटी थी, इस संदर्भ में कोई भी काम करना कोई बड़ी बात नहीं होती है, लेकिन जातक गच्छा कहाँ पर खाते हैं, जातक परेशान कहाँ पर होते हैं, नेगेटिविटी पर। तो नेगेटिविटी हर एक के हाथ पर होती है। अगर आप अपनी नेगेटिविटी को समझ रही हो, जान रही हो, तो बेहद ज़रूरी है कि उस पर आप केयर भी करो, प्रिकॉशंस भी लो, उपाय भी करो। उपाय करना भी बेहद ज़रूरी हो सकता है, क्योंकि आपकी जो पॉजिटिविटी है ना, ये लंबे लेस के घोड़े होते हैं ऐसे व्यक्ति, मतलब ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर कुछ करने के लिए जन्म लेते हैं और बड़ा कार्य करने के लिए जन्म लेते हैं। महज बाईस वर्ष की आपकी आयु और मैं ये बात आपसे कह रहा हूँ, बड़ा कार्य करने के लिए आपका जन्म होता है, तो उसको ग्राउंड लेवल पर भी तो लाना जरूरी है ना, उसको रियलिटी में तब्दील करना भी तो जरूरी है। तो उसके लिए अपनी नेगेटिविटी को कंट्रोल कर लो, चीज़ें एकदम क्लैरिटी के साथ आपको मिल जाएंगी, एकदम स्पष्ट। अब नेगेटिविटी क्या है, पहले तो देखो डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम्स, जल्दीबाजी में निर्णय लेना, डिसीजन मेकिंग्स की समस्या और कहीं ना कहीं शाई नेचर, ये बुद्ध फिंगर की वजह से होता है। हालांकि अभी तुरंत इसको ठीक करना संभव नहीं हो पाएगा, लेकिन आप प्रायः प्रैक्टिस करो इसके लिए, और कुछ रेमेडीज मैं सजेस्ट करूंगा जिससे थोड़ा एक्टिवनेस आपके अंदर और आ जाएगा। पहली नेगेटिविटी। दूसरी, काफ़ी ज़्यादा इमोशंस बड़े पड़े हैं इस केस में, जातक को ना फालतू चीज़ों से दूर रहना होता है, बहुत ज़रूरी है दूर रहना। और एक यवा आकृति आपकी रिसेंट एज में मुझे फील हो रही है आपके हार्ट लाइन पर, तो ये जो एज का अगर मैं परिचय आपको कराऊं तो ये तकरीबन आपके चौबीस वर्ष के आसपास है, जो कि आपका पीक उम्र होगा। तो यहाँ पर से आपको इसके लिए उपाय करना है। उस एज में आपकी कुंडली में क्या महादशाएं हैं, क्या अंतर्दशाएं, उसको देख के उसके लिए रेमेडी करना बेहद ज़रूरी हो जाएगा। तो वो अध्ययन भी कराना ज़रूरी है, क्योंकि ये एक नेगेटिविटी हो सकता है, मे बी चांसेस आपको परेशान कर सकती हो, और अपने इमोशंस पर नियंत्रण रखना है। चलो वो तो चलो बहुत दूर की बात हो गई। अभी मैं एक और बताता हूँ, आपकी माइंड रेखा पर भी उसी पीरियड में यव है। अगर मैं इस एज को निकालूँ तो तकरीबन सत्ताईस अट्ठाईस वर्ष की बात है। तो यहाँ से भी आपको इसका उपाय करना चाहिए, शुरू से करेंगे तो ज़्यादा उचित रहेगा। ये दो खास नेगेटिविटी मुझे लगी, बाकी तो कोई वैसे दिक्कत वैसे कोई दिक्कत नहीं है। ये कुछ जिम्मेदारी के लाइन से अब अच्छे पद पर आप आसीन होंगे तो जिम्मेदारियाँ ज़िंदगी पर होती हैं, वैसे कोई खास नेगेटिविटी अब है नहीं। थोड़े पैसे खर्च करने में नियंत्रण करने की आवश्यकता है, बाकी लोगों से दूर रहने की आवश्यकता है। इमोशनल धक्के, इमोशनल दबाव, किसी पर ट्रस्ट किया तो वो ब्रेक करने के योग जरूर आपके हाथ पर मुझे दिख रहे हैं।
तो हिदायत आपके लिए ये है, या उन सभी व्यक्तियों के लिए ये हिदायत, अगर उनके हाथ पर ऐसी अवस्था है, वो अतत्वों से दूर रहे, इस एज में सिर्फ पढ़ाई पर ही कंसंट्रेट करे, बाकी किसी और चीज़ पर कंसंट्रेट ना करे। मेरी बातों को, मेरी भावनाओं को आप समझने का प्रयास करें। मैं खोल के ही बात करना चाहूँगा आपसे, आप सभी से, कि आप अपने आप को रिजर्व रखो, आप अपने आप को पढ़ाई में इन्वॉल्व करो, आप किसी और चीज़ों में इन्वॉल्व मत करो जो आजकल दुनियादारी में चल रहा है, उसमें इन्वॉल्व बिल्कुल मत करो, क्योंकि आपकी आगे बढ़ने वाली हथेली है, आपकी ज़िंदगी पर कमाई करने वाली हथेली है, आपकी बहुत मान सम्मान कमाने वाली हथेली है। अगर आप इस मान सम्मान को लेना चाहते हैं तो हमारे बात को मानना पड़ेगा, और आपको अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना है तो कहीं ना कहीं आपको सही सब चीज़ सही तरीके से ही करना पड़ेगा। तो इस बात का आप जरूर से दिमाग में रखें। बाकी जो भी आपको कंट्रोल करने के लिए जो मुझे असमंजस की स्थिति दिख रही है, जो मुझे परेशानी की अवस्था दिख रही है, जो मुझे द्वीपा नुमा आकृति दिख रही है, जो कि आपके मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा पर है, उसको कैसे ठीक किया जाए, उसके लिए क्या कुछ करना उचित रहेगा, वो मैं सारा सारा चीज़ का रेमेडी आपसे पर्सनल डिस्कशन कर लूँगा। तो उस बात का आप बिल्कुल भी चिंता ना करो, उस चीज़ को आप बिल्कुल भी लोड ना लो। तो आपको क्या करना है वो आपको मैंने समझा दिया, कैसे करना है वो मैंने आपको समझा दिया। अभी कुछ और रेमेडीज़ वगैरह हैं, उसको भी मैं बताने का और समझाने का प्रयास करूंगा आगे आपके साथ। आपके पर्सनली आपसे बात करके इसको मैं रेमेडीज़ को दूंगा, क्योंकि देखो कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जिसको हमें, जिसको हमें करना चाहिए लाइफ में। जैसे कि मानसिक तनाव के योग अगर आपकी ज़िंदगी पर बन जाएंगे, कुछ मानसिक कुछ इमोशनल प्रेशर आपके लाइफ पर बन जाएंगे, तो मे बी चांसेस है कि करियर में ये बाधा डालेगी, मे बी चांसेस है कि आपका जो नंबर्स है आप बहुत कुछ कर सकते हो, लेकिन मानसिक तनाव और मानसिक दबाव की वजह से आप उस चीज़ को कर नहीं पाओगे। तो मैं रेमेडीज़ का डिस्कशन कर लूँगा, डोंट वरी। और उन सभी व्यक्तियों के लिए मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि सबके लिए अलग अलग रेमेडीज़ होती है, ये आप बिल्कुल मत समझना ये गुरुजी रेमेडीज़ नहीं बताते। अब सबके हाथ पर किसी एज में युवा आकृति है, कैसे कैसे उसके प्लैनेट्स के कंडीशंस हैं, क्या क्या रेखाएं हैं, उन सबको देखने के बाद ही रेमेडीज़ का चर्चा किया जाता है, ऐसे नहीं किया जाता। तो ये चीज़ आपने देख लिया, ये इनके नेगेटिविटी थी। बाकी अभी इनके प्रश्न जो थे, इनके क्वेश्चंस जो मेजर थे वो अधिकारी बनने को लेके थे, आगे की ज़िंदगी को लेके थे। तो देखो मैं तो ये लिख के दे सकता हूँ कि अगर आपने प्रयास किया, मेहनत किया, तो आप अधिकारी जरूर बनोगी। अगर आपने अपने एक्सट्रीम लेवल पर जाके प्रयास किया, मेहनत किया, तो अधिकारी बनने से आपको कोई नहीं रोक सकता। अब ये इतने बढ़िया पॉजिटिव इंडिकेशंस फिश है, सूर्य रेखा है, जीवन रेखा पर प्रोग्रेस लाइन है, ये सब क्यों बना है? ये सब किस लिए बना है? आपको ज़िंदगी पर तरक्की देने के लिए बना है। अब कोई जातक यहाँ से मुझसे पूछ सकते हैं कि गुरुजी चलो मैं इस चीज़ को तो समझ रहा हूँ कि मैं आगे बढ़ूंगा, लेकिन किस आयु में बढ़ूंगा? ये बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न आपके जहन में उठ सकता है। तो देखो उस आयु के लिए ना आपको अपनी नेगेटिविटी को दूर करना होगा। बाकी मैं आयु का डिस्कशन जीवन रेखा से करूंगा, आप बहुत जल्दी कर लोगी, इसके लिए आपको अपनी नेगेटिविटी को दूर करना पड़ेगा। जो हमें परेशान कर सकता है उसको हम कहते हैं नेगेटिविटी, जो हमें तकलीफ दे सकता है उसको हम कहते हैं नेगेटिविटी, जो हमारे रास्ते पर ऑब्स्टेकल बन सकता है उसको हम कहते हैं नेगेटिविटी। तो उसको दूर करना तो बेहद ज़रूरी हो जाता है ना जिंदगी पर।
तो उसके लिए मैं आपको रेमेडी दूंगा। इसके बाद ही आप देखना बहुत जल्दी अपनी ज़िंदगी पर अचीवमेंट को पाओगे और बहुत बड़ा अचीवमेंट को पाओगे। अब इनका प्रश्न था यूपीएससी को लेके, तो यूपीएससी करने के लिए बहुत अच्छी, बहुत पॉजिटिव चीज़ हाथ पर होना चाहिए और आपके हाथ पर बहुत पॉजिटिव चीज़ है। आप अधिकारी तो अवश्य बनोगे, ये तो मैं लिख के दे सकता हूँ। अधिकारी में स्टेट पीसीएस हो सकता है, यूपीएससी भी हो सकता है अगर आपने प्रयास कर लिया तो, या और भी चीज़ें हो सकती है, बहुत एग्जामिनेशन वगैरह होते हैं। तो अधिकारी बनने वाली हथेली है, सफलता पाने वाली हथेली है, शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट। चलिए, ये तो इनके प्रश्न थे, बाकी आगे के ज़िंदगी को लेकर जो प्रश्न थे, अभी इनके जीवन रेखा से हम क्लियर करने का पूर्णतः प्रयास करते हैं। तो ये इनके लाइफ लाइन है। देखो, बचपन से आप प्रोग्रेस लाइन तो था, बढ़िया घर में जन्म होता है, कुछ लाइंस भी थे तो थोड़ा प्रेशर्स वगैरह पढ़ाई लिखाई का भी होता है ना। ट्रायंगल से जो नेगेटिविटी को दूर कर रही थी, एक प्रोग्रेस लाइन आपके हथेली पर थी जो कि बीसवें वर्ष के आसपास थी, एक बहुत बड़ी आपके तेईसवें वर्ष के आसपास है, कोई तरक्की मिलेगी तेईस के बाद। फिर देखो कुछ राहु रेखा आपके तकरीबन पच्चीस वर्ष में, छब्बीस वर्ष में उससे बड़ी तरक्की है। मतलब छब्बीसवें वर्ष की आयु तक आप अपनी ज़िंदगी को सेट कर लेंगी। और अगर आपको बहुत जल्दी करने की इच्छा और तमन्ना है तो आप उपाय जरूर करो, बहुत जल्दी होगा। छब्बीस के बाद देखो तो आपके एक उनतीसवें वर्ष में बहुत बड़ी तरक्की, बत्तीसवें वर्ष में है, फिर तकरीबन तैंतीसवें वर्ष में, पैंतीसवें वर्ष में, फिर तकरीबन आपके अड़तीसवें, फिर आपके बयालीसवें, उनचालीस में एक दिक्कत है, बयालीस के बाद तैंतालीसवें वर्ष में तरक्की है, फिर तकरीबन आपके लगभग अड़तालीसवें वर्ष में, फिर एक यहाँ से यात्राएं हैं अड़तालीसवें वर्ष के आसपास जीवन रेखा ठीक है, एक बावन वर्ष में, उसके बाद भी छोटी छोटी तरक्की आपके ज़िंदगी पर बनी हुई है। बावन से लेके मान के चलो आप पचहत्तर वर्ष तक, बावन से लेके आप ये सत्तर वर्ष तक मान लो, सत्तर के बाद दो मुखी जीवन रेखा है जो आयु दीर्घायु का परिचय कराती है, कुछ यात्राओं का परिचय कराती है। ऐसे जैसे आपके हाथ पर रेखाएं हैं ना, इस हिसाब से अगर मैं बताऊं तो बहुत जल्दी आपकी तरक्की होनी है, इनिशियल एज से तरक्की होनी है। कुछ ऑब्स्टेकल को लेके जो दिक्कतें थी, कुछ जो नेगेटिविटी को लेके दिक्कतें थी, उसको हम दूर करने का पूरा प्रयास करेंगे। और राहु रेखा का तो साइड इफेक्ट आना ही नहीं है, क्योंकि मंगल रेखा कुछ ज़्यादा ही अद्भुत है, मंगल रेखा कुछ ज़्यादा ही अद्भुत है, राहु रेखा का तो कोई समस्या नहीं आना है। और आप ज़िंदगी पर तरक्की करना ही करना है, आपको ये श्योर है। कहाँ रखेंगे पैसे आप, ये मैं आपको पूछ रहा हूँ। और आप बहुत जल्दी बहुत बड़ा कार्य करने वाली हो और आपके माता पिता को आप पर ज़रूर नाज होगा, आपके माता पिता को आप पर बहुत सम्मान होगा। बस जिस बात का मैंने परिचय कराया है, जिस बात का मैंने आपको पेशेंस या फिर केयर करने बोला, उसको तो करना है। तो ये इनकी पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी और इनके प्रश्न थे। अभी इनके ज़िंदगी का हम पूर्णतः एनालिसिस करेंगे, इनके हथेली का पूर्णतः एनालिसिस करेंगे, इनके ज़िंदगी को देखेंगे आगे कैसी चल रही है। तो वीडियो उस एस्पेक्ट से भी महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये आ गया स्क्वायर स्पाम, मध्य में इसके बाद सफलता को पाते हैं। सारे ही प्लांट्स में लगभग लगभग स्ट्रेंथ है। तो ये राजयोग कारक हथेली को दर्शाती है। जातक का पैंसठ परसेंट राजयोग का फल आता है, नहीं सत्तर परसेंट से ऊपर आता है, प्लस पैंसठ परसेंट नहीं, मतलब जिंदगी कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतती है। लाइफ में जब जिस चीज़ की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से इनको जरूर से मिलता है। और गद्देदार है, गुलाबी है, थिनी पाम है, कोई बहुत ज़्यादा शारीरिक श्रम तो आप कर नहीं पाएंगे, मानसिक श्रम करेंगी, ज़िंदगी राजाओं के समान बिताएंगे, एक्सट्रीम कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, बिल्कुल संदेह नहीं है इसमें, बिल्कुल भी संदेह नहीं है।
उसके बाद अगर मैं आपके हाथ पर दिखाऊं, गुलाबी यही धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की क्या दिक्कत है। बाकी एक ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। कुछ लाइंस आपके हाथ पर जरूर बने हैं, ये कहीं ना कहीं ये एक प्रॉब्लम्स को दर्शाती है, जैसे कि कुछ घबराहट की समस्या, इसको भी ठीक करने का मैं उपाय दूंगा। बाकी इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है, यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी, सपोर्ट आपको ज़िंदगी पर बहुत मिलेगा। ये लाइंस आपके हाथ पर है, महात्माकांक्षी आप, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करने की इच्छा और तमन्ना है, इच्छा शक्ति और तर्क शक्ति बड़ी अच्छी है, डिजायर्स के लाइन बड़े अच्छे, बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है और ज़िंदगी पर ऐसे व्यक्ति अधिकारी के रूप से जरूर देखे जाते हैं, अधिकारी जरूर से बनते हैं। और एक बेहतरीन थंब एक संस्थान का आप नेतृत्व कर सकती हैं, बड़े पद पर आसीन रह सकती है, बड़े पदाधिकारी के रूप में आपको देखा जा सकता है, बड़े सम्मानित पद पर आपको देखा जा सकता है। तो एक बेहतरीन सा दिखने वाला थंब है आपका। फिर देखिए समझदारी का लूप काफ़ी अच्छी, जातक बहुत समझदार, फिंगर के बीच में गैप है, खर्च पर नियंत्रण करना है, जातक के ना चाहते हुए भी पैसा ज़्यादा खर्च होते हैं। बाकी दिल के बड़ी प्योर है, बड़ी अच्छी है, काइंड हार्टेड पर्सन है आप, दयालु महिला है आप, और अपने घर की ज़िंदगी को भी अच्छे तरीके से बिताती है। थोड़ी इंट्रोवर्ट भी है, सबसे घुलना मिलना पसंद नहीं होता, सबसे घुल मिल कर करना भी क्या है। बाकी अटेंड करिए अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है आप। सूर्य फिंगर लंबी है, काफ़ी हिम्मती है, छोटी रह रही है, दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति डिसीजन मेकिंग में थोड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है अट्ठाईस में तीस में साढ़े की आयु तक। तो निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है। बाकी फिंगर लंबे करें, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी का परिचय तो डेफिनेट रूप से ये करा रही है, डेफिनेटली करा रही है। फिर देखिए बृहस्पति ठीक है, बृहस्पति बहुत गड़बड़ नहीं है, स्टार्टिंग में नॉर्मल स्ट्रगल्स रहते हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन ये नहीं, रिंग ऑफ सोलेमन आपके हाथ पर बहुत जबरदस्त है, इंसान के इनर इंस्टीट्यूशंस अच्छे होते हैं। बाकी परोपकारी नेचर है, दूसरे के लिए करना, सेवा भावी नेचर, ये सब आपके अंदर है। बृहस्पति अच्छी, अट्ठाईसवें वर्ष के बाद विशेषकर ज़्यादा सम्मान मिलता है। हालांकि पच्चीसवें वर्ष के बाद ही ज़िंदगी प्योर हो जाती है, बहुत ज़बरदस्त हो जाती है और आगे ज़िंदगी अच्छी रहे इसके लिए तो उपाय मैं जरूर से दे दूंगा। मस्तिष्क रेखा काफ़ी अच्छी है, दिमाग की काफ़ी तेज है, कुछ जिम्मेदारियां आएंगी, हो सकता है वर्क प्रेशर आए, बहुत बड़ी बात नहीं है। अब बड़े संस्थान में आप जाएंगे, बड़े चीज़ का नेतृत्व करेंगे तो वर्क प्रेशर तो आम बात है ना। यह आकृति इसके लिए उपाय तो करना चाहिए। बाकी इसके पहले कभी मस्तिष्क रेखा अच्छी है, कुछ ट्रायंगल्स के साथ है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। ये सब ब्रांचेस है मस्तिष्क रेखा के। दिमाग की बड़ी तेज होती है आप। हार्ट लाइन पर एक बचपन में थोड़े इमोशनल थे, बाकी आगे भी इमोशंस धक्के हैं और ये भी चौबीस वर्ष की आयु से, तो इसका भी रेमेडी करना चाहिए। बाकी इमोशनल नेचर पर नियंत्रण रखना है। ट्रायंगल्स तो है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है, लेकिन फिर भी इसका उपाय जरूर से करना चाहिए। बड़ी अच्छी महिला है आप, बड़ी अच्छी सोच की महिला है, नो डाउट, बड़ी अच्छी सोच है आपका, बड़ा अच्छा सोच है, कुछ करने का इच्छा है बड़ा अच्छे तरीके से। थोड़े इरिटेशंस के योग भी है, व्यक्ति थोड़ा जल्दी इरिटेट हो जाते तो वो नहीं होना है। बाकी बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जितने लाइन्स है इंसान के परोपकारी नेचर का परिचय कराती है, मतलब ये गुरु वलय भी इसको आप कह सकते हैं। और ऐसे व्यक्ति लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं और ज़िंदगी पर ऐसे व्यक्ति लोगों के लिए कुछ अवश्य ही करते हैं। उसके बाद अगर मैं आपको आपके हाथ पर दिखाऊं तो यहाँ से दबाव है, व्यक्ति गजब के मेहनती है, स्ट्रांग आपकी भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक है, घर से दूर का उन्नति तरक्की है, कुछ विशेषकर यात्राओं का परिचय अवश्य करा रही है। उसके बाद देखो नॉर्मल डिस्टर्ब शुक्र वलय है, ये नॉर्मल मूड स्विंग को इंडिकेट करती है, बाकी मूड स्विंग की आ, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बेसिक नॉलेज बड़ी अच्छी है, चीज़ों को समझने की क्षमता बड़ी अच्छी है आप में। फिश आपके अंतर्राष्ट्रीय ख्याति की तरफ है, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति जो देती है उसके तरफ है, तो कहीं ना कहीं उच्च स्तरीय सम्मान आपको ज़िंदगी पर मिलता है। आगे भी सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है, प्रॉपर्टी आप एक से ज़्यादा बनाती है उसमें कोई डाउट नहीं है, कोई संदेह नहीं है। टैलेंटेड काफ़ी ज़्यादा गुणी है, कम मेहनत में ज़्यादा सफलता मिलने के योग को ये बता रही है। प्रॉपर्टी के योग तो छत्तीस वर्ष के बाद ही डेवलप्ड है, वो तो डेफिनेटली आपके ज़िंदगी पर होना एक से ज़्यादा होना है। ये सब लाइन्स थोड़े इमोशंस, इमोशनल लाइन है, इसको वो लोड नहीं रहना, इसको इसको लेकर वरीड नहीं रहना। बाकी देखो सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, लाइन्स अच्छा इंसान, बहुत तेज तराक, बहुत तेज तराक। दोनों मंगल उतना ही बढ़िया प्योर है, एकदम इंसान गजब के एनर्जेटिक है, एनर्जी हद से ज़्यादा दिखती है। कुछ लाइन्स है जो नॉर्मल धोखे के योग को बताती है, तो कहीं ना कहीं कंट्रोल रखना है। बाकी एनर्जी गजब की है, कुछ करने का पराक्रम बहुत अच्छा और आप कर भी लेंगी। ज़बरदस्त आपकी चंद्रमा है, कुछ लाइन्स है जो विशेषकर यात्राओं को दर्शा रही है। चंद्र से निकल रही लाई रेखा जो चंद्र भाग्य रेखा को सपोर्ट कर रही है, डेफिनेटली कर रही है। चंद्रमा बढ़िया है तो लोग बड़ा सम्मान करते हैं और इंसान की पर्सनैलिटी बड़ी अच्छी होती है, बड़ी बड़ी मोहक होती है। बाकी देखें यहाँ पर से भाग्य रेखा मणिबंध से चला है तो बचपन से कोई दिक्कत नहीं, भाग्य रेखा का अच्छा साथ। आगे भाग्य रेखा गया, यहाँ से एक ब्रांचेस है, एक मेजर चेंज अठारह बीस की आयु में था, कुछ थिंकिंग चेंज हुआ होगा, और एक चेंज आपके छब्बीसवें साल के आसपास है। मे बी चांसेस हैं कि चौबीस से छब्बीस के बीच में कोई बड़ी अचीवमेंट हो और अब बड़े पद पर जाओ, और उस पद के बाद आगे एक चेंज आपके छत्तीसवें वर्ष में है, जो कि मे बी चांसेस है कि आप व्यापार शुरू कर लो या कोई कार्य शुरू कर लो या कहीं और स्विच कर जाओ। छत्तीसवें के बाद भी आपकी भाग्य रेखा बड़ी अच्छी है। जब भाग्य रेखा इस कदर होना तो समझो लोग स्विच करते हैं या फिर कोई नया कार्य शुरू करते हैं। ये भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि बड़ी कमाल के हैं। बुध रेखा भी के इससे बनी हुई है तो मैं क्या बोलूँ, मैं तो बस ग्रेट ट्रायंगल को देख के खुश हो गया। ग्रेटर ट्रायंगल इनके हाथ पर बहुत जबरदस्त है, जो जातक की जिंदगी पर पैसे को दर्शाता है बहुत ज्यादा। शुक्र बहुत बढ़िया, शादी के बाद भाग्योदय, पत्नी पति बहुत कमाने वाले, नो डाउट। थोड़े स्ट्रेस के लाइन थे वो बड़े सामान्य थे। बाकी मनी मैनेजमेंट में प्रबल है, पैसे जिंदगी पर आते हैं, पैसे कमाने की इच्छा भी है और शुक्र बढ़िया है तो पर्सनैलिटी अच्छी होती है, जिंदगी बड़ी खतरनाक बीतती है, बड़ी जबरदस्त जिंदगी बीतती है। जबरदस्त मंगल है, मंगल पर आपके स्टार प्रॉपर्टी एक से ज्यादा मिलता है, ये श्योर है, ये श्योर है। मंगल रेखा बहुत अच्छी है, दीर्घायु है, डेफिनेटली स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगी आप, पराक्रमी होती है, नॉर्मल टेंशन के लाइन है, इसको लेकर ज़्यादा वरीड भी नहीं रहना, थोड़ा टेंशन कम लेना है। बाकी प्रॉपर्टी वगैरह जिंदगी पर ऐसे व्यक्ति बढ़िया बनाते हैं और पराक्रम तो गजब का होता है, कुछ करने का समर्पण तो गजब का होता है। ये था इनके तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, comment कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मैं शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।